नमस्कार दोस्तों स्वागत एक पर फिर से हमारी चैनल दफेच फैक्ट पे दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है जिसे देखने के बाद आपको बहुत ज़्यादा प्राउड फील होगा साथ ही एक ऐसा बोनस पॉइंट जिसे सुनने के बाद आप पूरी तरह से दंग रह जाएंगे जी हाँ दोस्तों वेल दोस्तों स्पेस गैलेक्सी और यूनिवर्स के बारे में आज जानना किसको पसंद नहीं है यहाँ तक कि लोग देश वीदेश को छोड़ कर चांद पर या फिर अन्ने करहों पर जाने की चाह रखते हैं और जहाँ स्पेस की बात आती है तो सबकी दिमाग में बस दो ही नाम घूमता है जी हाँ दोस्तो इस वीडियो में आपको दुनिया के सबसे फेमस दो स्पेस एजनसी के बारे में फैक्ट बताऊँगा जिसको सुनने की बाद आपका दिमाग पूरी तरह से घूम जाएगा ये दोनों एक ऐसी स्पेस एजनसी है जो आई दिन किसी न किसी मिस्टरी को सॉल्ब करते रहती है तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखना इम शूर इसके पाद आपका नौरेज एक अलग लेबल पे होगा वेल दोस्तो नासा का पूरा नाम National Aeronautic Space Administration है और ये एक वर्ल्ड फेमस अमेरिका की स्पेस एजनसी है नासा की स्थापना 29 जुलाई 1958 में YDSN आवर दोरा हुई थी साथी दोस्तो नासा का Head Quarter Washington DC में है और President में यहां के Administrator Bill Nansen है वहीं दोस्तो इसरो का पूरा नाम Indian Space Research Organization है ये भी दुनिया भर में मसूर एक Space Agency है इसके स्थापना 15 अगस्त 1969 को हुआ था और इसके स्थापना करस्ते बिक्रम सारा भाई को दिया जाता है साथी इसरो का Head Quarter Bangaloodoo में है और इसके President के Chairman Dr. K. Sivan है आपको बता दे कि NASA में लगभग 17,000 से जादा लोग काम करते हैं जो सिर्फ अमेरिका के नहीं बलकि अलग-अलग देशों से आये हुए होते हैं साथी आपको जानके हैरानी होगी कि एक Survey के मुतावित NASA में 36% Scientist Indian है और कुछ नाम तो ऐसे हैं जिने आप बच्पन से पढ़ते आ रहे हो जैसे कलपना चावला, सुनीता विलियम ऐसे कई नाम है जिनको आप बच्पन से देखते हुए आ रहे हो वहीं अगर ISRO की बात करें तो अभी लगबग 17,000 से ज़्यादा लोग काम करते हैं और आपको जानके खुशी होगी कि ये सभी के सभी एक सचे भारतिये हैं यदि हम Projects की बात करें तो NASA के जायतर Projects अलग-अलग ग्राओं की खोज में होते हैं इसलिए तो NASA दुनिया बर में नए नए Projects करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मसूर है तो वहीं दूसरी तरफ ISRO के सभी के सभी Projects भारत और उसके आसपास के देशों के development से जुड़े होते हैं वेल दोस्तों यदि हम इनकी बजट की बात करें तो ये काफी ज्यादा सौकिंग है NASA का टोटल बजट 2021 का 23.3 बिलियन डॉलर है तो वहीं ISRO का बजट NASA के आधा भी नहीं है ISRO का टोटल बजट 2021 का 2 बिलियन डॉलर है जिस कारण से कम खर्च में successful mission करने में भारत का एक अलग ही अस्थान है दोस्तों आज NASA ने जितनी भी तरक्की कर लिये लेकिन आज भी वह अपने satellite rockets और भी कई उपकरनों के लिए spare parts अलग-अलग देशों से खरीते हैं और उनके साथ मिलकर projects पे काम करते हैं बट दोस्तों इस तरों की बात तो कुछ और ही है ये सभी spare parts को खुदी बनाती है और ज़्यादा तर mission भी अकेले अंजाम देती है दोस्तों यदि हम successful missions की बात करें तो NASA ने Pioneer, Quaygar, Cassini Huggins, Hubble, Apollo, Vikings और Spitzer जैसे बड़े projects को सफलता पुर्वक किया है तो वहीं इस रो कैसे पीछे रह सकता है इसने Chandrian 1, Mangalian 1, Kato Set और PSLV C-37 जैसे बड़े missions में सफलता पुर्वक कामियावी हांसिल की है NASA का सबसे पहला satellite Explorer 1 था जो कि 31st January 1951 में launch किया गया था वहीं इस रो की सबसे पहली satellite Aria Bhatt था जो कि 19 April 1975 को Soviet Union की मदद से launch किया गया था वेल दोस तो अगर हम NASA की successful moon missions की बात करें तो 13 September 1959 में launch किया गया Luna 2 था वो भी एक Soviet Union की मदद से launch किया गया spacecraft था और साथ ही आपको पता दू NASA ने ही सबसे पहले इंसानों को moon पर भेजा था जो कि 20 July 1969 को Neil Armstrong गए थे ये दुनिया का सबसे पहला और successful moon missions में से एक था जिसे Apollo 11 नाम दिया गया था उसके बाद तो NASA ने वहाँ अपना घर ही बना लिया जैसे लागातार 6 बार गई ये चांद पर हूँ और साथ ही दोस्तों को ये भी जाना चाहिए चांद पर सबसे ज़ादा कचड़ा फैला आने वाला देश भी यही है यदि हम इश्रो की moon missions की बात करें तो इश्रो का सफल moon mission चंद्रियान 1 था जो कि 20 October 2008 में लाँच किया गया था और जैसा कि आपको पता है भारती तियास रचने में सबसे आ गया है जिस कारण से पहली बार में इश्रो को बहुत बड़ी सफलता मिली इतना ही नहीं चंद्रियान एक पहला moon mission था जिसने moon पर पानी की खोज की थी और यह पूरे विश्रो के लिए बहुत बड़ी बात थी दोस्तो moon mission के बाद आती है मार्स पर जाने की बार यदि हम मार्स मिशन की बात करें तो नासा ने 5 नमबर 1964 को अपनी पहली मार्स सैटलाइट माराइनर 3 बेजी थी जो की सकसवल नहीं रहा था इसके बाद फिर उन्होंने 14 जुलाइट 1965 को माराइनर 4 बेजा जो की दुनिया में सबसे पहला सकसवल मार्स मिशन था लेकिन फिर भी माराइनर 9 मार्स के ओरविट में जाने वाला पहला सैटलाइट बना उसके बाद भी नासा ने मार्स पाथफाइंडर, मार्स इंसाइट, फियोनिक और क्रियोसिटी जैसे कई सफल मिशन को अंजाम दिये तो वहीं दूसरी तरफ इस्टरो का पहला मार्स मिशन मंगल यान 1 था जो की 5 नवंबर 2013 में लॉंच किया गया था और जैसा कि आदत से मजबूर भारत मार्स मिशन में भी पहली बार में ही कामियावी हासिल की और साथ ही इस्टरो का ये मार्स मिशन दुनिया का सबसे सस्ता मार्स मिशन था जिसे मातर 75 मिलियन डॉलर में पूरा किया गया था आपको बता दे कि NASA Mars के अलावा भी कहें ग्रहों पर सफलता पुर्वक साटलाइट बेज चुका है और ऐसे ऐसे ग्रहों की खोज कर चुका है जिसे खोजना नामुम्किन था लेकिन इसरों ने अभी तक Mars तक ही जाने की काम्यावी हासिल किये वेल दोस्तो अगर हमें Space Stations की बात करें तो NASA के पास एक International Space Station है जो कि 20 November 1998 को लांच किया गया था और जिसकी कोश 15,000 करोर डॉलर है जो कि एक बहुत ही बड़ा एमाउंट है बट इसरों के पास ऐसा कोई भी International Space Station नहीं है और ना है इसका कोई प्लैन है और ना तो बजट है जिस से कई Satellite Launching Vehicles हैं वहीं अगर इसरों की बात करें तो इनके पास SLV, ASLB, PSLB, GSLB जैसे कई बड़े Satellite Launcher हैं वेल दोस्तों लास्ट में अब आती है इनके Future Missions की बारी यदि हम नासा की Future Missions की बात करें तो पारकर स्पेस प्रो और इसिस रेक्स, यूरोपा क्लीपर और ड् अंजाम देने की सोच रहे हैं साथी RLB, TD, Scrum Jet Engine, TD जैसे कई launching vehicles विलाने की सोच रहे हैं इतना ही नहीं आने वाले टाइम में दोस्तों इंसानों को अभी मून पे भेजने का सोच रही है तो दोस्तों at the end अब आर ये हमारी bonus point की दोस्तों हमारे भारत में 15 February 2017 को दुनिया का स से पहले के record 37 satellite का जो की रस्या के पास था साथी दोस्तों 104 satellite को एक बार में अलग अलग पात पर launch करना पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती थी लेकिन फिर भी भारत ने उन चुनौतियों का सामना करके एक नया इतिहास रस दिया साथी इस तो दुनिया क इसको लाइक करके चैनल जरो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वी फैक्लेटिव वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाइवाट टेक केर जैहिंद वंदे मातरम